असलाम आलेकुम गाईज, वेलकम बैक टो माई चैनल, आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ सिंपल चिकन बर्गर रेसिपी, यह बहुत टेस्टी है, खाने में जरूर ट्राइ कीजिएगा, जिस तरीके से मैंने बनाया है, तो यहाँ पर मैंने चिकन को पीस लिया है, एक मि पाउडर, चाट मसाला और नमक, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इस में मैंने डाला है, थोड़ा सा लसनत रख का पेस्ट, जितना आपका चिकन है, उसी साफ से आप डालिएगा, तो यहाँ पर मैं इसकी टिक्की बना लूँगी, इस तरीके से, तो टिक्की के अंदर मैं ड हमारी रेडि हो गई है, इसी तरीके से मैं अपनी सारी टिक्की बना लूँगी, मैंने यहाँ पर टोटल चार टिक्की बनाई थी, मतलब मुझे दो बर्गर बनाने थी, तो मैंने उस हिसाफ से चार टिक्की बनाई थी, तो ये खाने में न गाइज बहुत टेस्टी लगता है बिल्कुल मार्किट जैसा लगता है इसका टेस्ट आप इस तरीके से जरूर ट्राई करिएगा और घर का हेल्दी बना हुआ खाईए तो जाद अच्छा होता है गर हम घर की बनी हुई चीज़े खाएं तो बस देखें मेरी चार टिक यहां रेडी हो गई है तो मैं यहां पर डिप रेडी कर लोगी तो मैंने यहां टमाटो कैचप लिया है तो टेबल स्पून और टू टेबल स्पून मैंने मियोनीज लिया है तो मैंने साथ मेरा यहां पर टमाटर और कहड़ा कर लिया था प्याज मैंने इसमें एद नहीं की थी तो इस वज़े से प्यास मैंने कट नहीं कि आप्ट चाहे तो प्यास भी आट कर सकते हैं तो मुझे ना थोड़ी सी spicy बनानी थी तो मैंने यहाँपर ना थोड़ी सी रैडच कर जिया था आप चाहें तो चिली फ्लेक्स वगरा भी डाल सकते हैं इसके अंदर तो बर्गर को मैंने बीच में से इस तरीके से कट कर लिया है तो यहाँ पर मैंने एक तवा लिया है इसमें मैं अपनी टिक की फ्राई करूँगी सबसे पहले थोड़ा सा आईल लेंगे इस तरीके से मैं अपनी टिक की सारी फ्राई कर लूँगे अच्छे से तो इसमें जब तक अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है यह अच्छे से नहीं सिकती तो इसे हमें पलट पलट कर सेखते रहना है और इसको ना दबाते रहना है क्योंकि इसमें से पानी निकलता है जब तक पानी खुशक नहीं होता है निकलना बन नहीं होता है टिक्की का तो तब तक हमें से फ्राइ करना है तो इसमें देखिए अच्छा सा कलर आ गया है और पानी निकलना भी खतम हो गया था तो टिक्की म जो लगा तो फिर मैंने इसके बर्गर के ऊपर बटर लगा कर फिर इसे फ्राइ कि असवाद नहीं दो घिरे और अपनी टिक प्र दुबारा खिरा और दुबारा टिक किया तो मेरा एक रीडी हो गया इसी तरीके से दूसरा बी रेडी कर लूगे और मुझे ना ज्यादा प्य वरगर में मैं खासकर मुझे टमाटर ज्यादा पसंद नहीं है तो इस वाधिक से मैं टमाटर कम एड़ किया है आपको पसंद तो यह ज़ों ट्राइब कीजिए पिर मुझे कम आड़ करेगा आप इसमें चीज स्लाइस भी एड़ कर सकते हैं मैंने इसे सिंपल तरीके से बनाया है बिल्कुल घर के जैसा जो घर पर चीजे अवेलिबल होती है मैंने सिर्फ उस सामान से बनाया है अगर आपके पास हो तो आप डाले अगर नहीं है तो आप स्किप कर दीजे उसके बिना भी बहुत टेस्ट कि अवेलिबल चीजे नहीं है थे अवेलिबल झापक